कप्तान बनते ही Rohit Sharma ने तैयार कर दी अपनी खतरनाक प्लेइंग इलेवन। तीन नए चेहरों को दिया मौका, कट गया Hardik Pandya का पत्ता। नीता अंबानी का सबसे चौंकाने वाला फैसला, तीसरे मैच में एकदम अलग होगी प्लेइंग इलेवन। हार्दिक के चेलों को किया जाएगा बाहर, रोहित अपने भरोसेमंद खिलाड़ियों को करेंगे टीम में शामिल। Surya की वापसी पर भी बड़ी खबर, खुशी से गदगद हुई नीता अंबानी। Hardik Pandya को आधी रात को जो डर सता रहा था, नीता अंबानी ने उसके साथ वही कर दिया। मुंबई ने 48 घंटे में ही अपनी खतरनाक प्लेइंग इलेवन का ऐलान कर दिया, जिसमें सूर्य कुमार यादव पर भी बड़ी खबर सामने आई, जबकि Rohit Sharma इन तीन नए चेहरों के साथ राजस्थान रॉयल्स का शिकार करने के लिए मैदान में एक अप्रैल को उतरेंगे। मुंबई का जिस तरह का बेड़ा गर्क Hardik Pandya ने किया, उसको लेकर नीता अंबानी का पारा सातवें आसमान पर पहुंच गया है और कहा जा रहा है इसलिए आईपीएल के इस सीजन से Hardik Pandya की छुट्टी की जा रही है, क्योंकि ना तो हार्दिक गेंदबाजी में अच्छा कर पा रहे हैं और ना ही बल्लेबाजी में। मुंबई से पहले हार्दिक गुजरात के कप्तान थे और जब उन्होंने पहले मैच में मुंबई की कप्तानी की तब Rohit Sharma को वो बिल्कुल भाव नहीं दे रहे थे, जिसकी वजह से नीता अंबानी का गुस्सा भी भड़क गया था। लेकिन हार्दिक अपने घमंड में चूर थे। मगर दूसरे मुकाबले में जब मुंबई इंडियंस की टीम मैनेजमेंट ने हार्दिक को फटकार लगाई तो उनका दिमाग ठिकाने आया और उन्होंने Rohit Sharma को पूरा सम्मान दिया। लेकिन अब काफी देर हो चुकी है, क्योंकि मुंबई इंडियंस के खेमे से जो खबर सामने आ रही है उसमें Rohit Sharma को कप्तान बनाने की बात सामने आ रही है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक Hardik Pandya को कप्तानी से हटाया जाएगा और अब Rohit Sharma को कप्तान बनाया जाएगा। रोहित ने मुंबई इंडियंस को पांच बार चैंपियन बनाया था, लेकिन Hardik Pandya को इसलिए कप्तान बनाया गया ताकि आगे के कप्तान के रूप में एक नया कप्तान मिले जो लंबे समय तक चले। लेकिन Hardik Pandya ने मुंबई इंडियंस को नुकसान पहुंचाने का काम किया और अपनी खराब कप्तानी की वजह से टीम में फूट डाल दी। दोस्तों, आपको पता है कि जब Hardik Pandya को कप्तान बनाया गया था तब जसप्रीत बुमराह के साथ-साथ Surya कुमार यादव ने भी हैरानी जताई थी और खुलकर इस पर अपनी नाराजगी भी जाहिर की थी, जिसके बाद से ही Hardik Pandya Surya कुमार यादव को भी अपने निशाने पर लिए हुए हैं, जबकि जसप्रीत बुमराह के साथ भी Hardik Pandya ने किस तरह खेल करने की कोशिश की साफ तौर पर देखा गया। दोनों मुकाबलों में Hardik Pandya ने जसप्रीत बुमराह से ओपनिंग गेंदबाजी नहीं करवाई। माना जा रहा है कि जिस तरह से मनमानी Hardik Pandya कर रहे हैं, उसी को ध्यान में रखते हुए नीता अंबानी ने Hardik Pandya से कप्तानी लेने का फैसला किया है। दूसरे मुकाबले में सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ जिस तरह की कुटाई मुंबई के गेंदबाजों की हुई है, उसके बाद से ही हार्दिक की कप्तानी पर सवाल उठ रहे हैं। दरअसल अगर एक और मैच मुंबई इंडियंस हार गया तो कहीं ना कहीं इसका सीधा नुकसान टूर्नामेंट में आने वाले मैचों में पड़ेगा और ऐसा भी हो सकता है मुंबई प्लेऑफ से ही बाहर हो जाए।
हमेशा मुंबई की टीम आईपीएल में लड़ाई करती आई है और बड़ी टीमों में से एक रही है। अब देखना होगा कि अगर Rohit Sharma कप्तान बनते हैं तो क्या कुछ होगा। लेकिन इसी बीच सूर्य कुमार यादव पर भी बड़ी अपडेट सामने आई है। Surya ने भी ऐलान कर दिया है कि वो जल्द ही मैदान पर दिखाई देंगे। उम्मीद की जा रही है कि एक अप्रैल को होने वाले मुकाबले में सूर्य कुमार यादव खेलते हुए नजर आ सकते हैं। टीम के स्क्वाड में भी सूर्य कुमार यादव को शामिल कर लिया गया है। इतना ही नहीं, कहा जा रहा है कि जिन खिलाड़ियों को Hardik Pandya ने अब तक बेंच पर बिठाया था, उनमें से कुछ खिलाड़ी को Rohit Sharma अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं ताकि टीम को असली मजबूती दी जा सके। लेकिन दोस्तों, आप Hardik Pandya की कप्तानी को लेकर क्या सोचते हैं? उन्होंने अपने सीनियर खिलाड़ियों का जिस तरह से अपमान किया है, क्या वो एक कप्तान को शोभा देता है? क्या रोहित को दोबारा कप्तानी मिलनी चाहिए? अपनी कीमती राय कमेंट में जरूर लिखें।